बिना टाइम वेस्ट किए सीधा बात करेंगे कि कैंडलस्टिक्स क्या होती हैं और जो नए लोग हैं, पुराने लोग हैं, जो भी हैं, जिसको नॉलेज नहीं है और जिसको नॉलेज है, सब इस वीडियो को देखें। ये ऑन डिमांड वीडियो है। मैंने कहा था कि वन के सब्सक्राइबर पूरे होने पर मैं ऐसी वीडियो जरूर लाऊंगा candlestick के बारे में। तो ये candlestick patterns और candlestick क्या होती है, इन सब के बारे में। candlestick पैटर्न से पहले candlestick की नॉलेज होनी चाहिए कि वीक कौन सी होती है और स्ट्रॉन्ग कौन सी होती है, तभी आप उसको अपने पैटर्न्स में यूज़ कर पाएंगे। पैटर्न्स माने इसके अंदर बहुत सारी कैंडल्स होती हैं, उसका एक पैटर्न बनता है। जैसे कि आसमान में तुम्हारे सितारे बहुत सारे होते हैं, तो जो उनका एक ग्रुप होता है उनको मिल्की वे कहते हैं, कुछ कहते हैं यार, ठीक है। तो ऐसे ग्रुप कहते हैं उनको, जो और जो खाली सिंगल होता है उसको एक स्टार कहते हैं। वैसे ही candlestick जब बहुत सारी होती हैं, जब वो एक अपना डिजाइन बनाती हैं तो उसको पैटर्न बोलते हैं। तो पैटर्न के आधार पे लोग बहुत सारी trading करते हैं कि भाई ये पैटर्न अब टूट चुका है, ये पैटर्न बन गया है, तो अब मार्केट ऊपर जाएगी नीचे जाएगी। पर लोगों को नहीं पता होता कि जब वो पैटर्न वहाँ पे जब वीक कैंडल बनती है या फिर स्ट्रॉन्ग कैंडल बनती है तो वहाँ पे हमें क्या करना चाहिए। बस सोच लेते हैं कि हाँ यार ये बन चुका है, ले लो। अब वहाँ पे अगर वीक कैंडल बनती है तो वो वो थोड़े माना जाता है, करेक्ट ना। तो वैसे ही अब यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा वीक कैंडल और स्ट्रॉन्ग कैंडल कौन सी होती है और कैंडल शुरू कहाँ से होती है, बंद कहाँ से होती है, वीक बॉडी, ये सब क्या होता है, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको एक चार्ट दिख रहा होगा। मार्केट में दो तरह की कैंडल होती हैं, एक तो ग्रीन, एक रेड। ग्रीन रिप्रेजेंट करती है कि मार्केट ऊपर जा रहा है और रेड कैंडल रिप्रेजेंट करती है कि मार्केट नीचे जा रहा है। जो मेरे को नॉलेज है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, मेरे को नहीं पता, मेरे को एडवांस लेवल का पता ही नहीं पता, पर जो पता है वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले मेरे पास जो मुझे पिक मिल पाई ना, ये एक ही मिल पाई। मैं चाह चाह रहा था कि मेरे को ग्रीन और रेड मिल जाए, पर वो मिल नहीं पाया। तो आप ये समझिए कि जो ये वाइट वाली हैं ये ग्रीन कैंडल है, और जो ब्लैक वाली हैं वह है रेड कैंडल, ठीक है, ऐसे समझिए। सबसे पहले बात करते हैं कि भाई एक जो candlestick होती है वो ओपन, सबसे पहले देखिए ये वाली, पहली वाली, ठीक है, यहाँ से शुरू करते हैं। तो ये कैंडल यहाँ से शुरू हुई, ओके, ये पूरी ऊपर तक गई है और यहाँ तक बंद हुई है अच्छी तरह से, ठीक है। ये काफ़ी मोटी कैंडल है और नीचे शुरू हुई, ऊपर तक बंद हुई, ठीक है। इसको कहते हैं फुल बॉडी कैंडल, ठीक है ना। ये एक बार भी रुकी नहीं, ऊपर तक चली गई, ठीक है। ये एक स्ट्रॉन्ग कैंडल है, ये बीच में कहीं नहीं रुकी, ऊपर तक गई है, ठीक है। अब सेकंड कैंडल में क्या हुआ? सेकंड में ये हुआ कि मार्केट में यहाँ से शुरू हुई, ओके, यहाँ से शुरू हुई है, यहाँ तक गई, पर बंद यहाँ पे हुई है। जो पहले वाली कैंडल थी वो बंद तो ऊपर ही हुई थी, ठीक है, नीचे कभी नहीं आई। और जो दूसरी वाली कैंडल है वो ऊपर तक तो गई पर बंद हुई नीचे आके। तो इसका मतलब ये है कि मार्केट में थोड़ा सा ऊपर से प्रेशर आया, ठीक है। तो इसको कहते हैं थोड़ी सी वीक कैंडल। जैसे कि पहले वाली कैंडल है वो तो नीचे से शुरू होकर ऊपर तक बंद हुई है, तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल है, मतलब कि नीचे से खरीदारी बहुत हो रही है तो मार्केट शायद ऊपर जाएगी, ऐसे अनुमान लगा सकते हैं, ठीक है। पर दूसरी वाली कैंडल जो है ये भी स्ट्रॉन्ग कैंडल है, क्योंकि जो इसकी बॉडी है, ये जो बीच का हिस्सा है बॉडी का मोटा हिस्सा, ये विक से कम है, मतलब कि विक ये होती है।
जो मार्केट में मार्केट ऊपर तक गई थी, फिर जो ये थोड़ा सा नीचे के बंद हुआ है ना, इतने हिस्से को हम कहेंगे विक। ओके, इतने हिस्से को हम कहेंगे विक, बाकी जो हिस्सा बचा उसको कहेंगे हम बॉडी। इतने हिस्सा हो गया आपका बॉडी। विक कम है, बॉडी बड़ी है, स्ट्रॉन्ग कैंडल कहलाएगी। जब विक बड़ी होती है और बॉडी छोटी होती है, थोड़ी सी वो कमज़ोर कैंडल कहलाती है, ठीक है। अगर आप नेट पे जाके देखोगे कि candlestick के नाम क्या क्या होता है, बहुत सारे नाम होते हैं गाइस, बहुत सारे। अगर आप उनको नाम याद करने बैठोगे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। आपको उसका लॉजिक समझ में आना चाहिए कि हाँ मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, तो आप अपने आप उसको पता लगा लोगे, नाम रटने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। मैं बताया कि पहले वाली स्ट्रॉन्ग है क्योंकि नीचे से ऊपर तक गई, ठीक है। सेकंड कैंडल में नीचे से ओपन हुई, ऊपर तक गई थी पर बंद हुई है थोड़ी सी नीचे आके, तो थोड़ी सी कमज़ोर हुई है। कैंडल स्ट्रॉन्ग है पर थोड़ी सी कमज़ोर हुई है। इसमें भी आप इसको अनुमान लगा सकते हैं। कैसे लगाना है लाइव चार्ट में बताऊंगा, आराम से बताऊंगा, ठीक है। अब थर्ड कैंडल में देखते हैं। थर्ड कैंडल में क्या हुआ, यहाँ से शुरू हुई, यहाँ तक गई मार्केट और यहाँ पे आके बंद हुई है। आपको साफ दिख पा रहा है इसके अंदर कि मार्केट में जो बॉडी है वो छोटी है और जो विक है वो बड़ी है। मतलब कि ऊपर से प्रेशर इतना आया है कि ऊपर तक तो मार्केट गई थी, पर जो सेलर हुई है बाद में लोगों ने पहले खरीद लिया, फिर जब खरीदने के बाद जो लोगों ने बेचना शुरू किया ना वो ज़्यादा हो गया, तो मतलब कि यहाँ पे थोड़े से नेगेटिव सेंटीमेंट हैं, ठीक है। तो इसलिए इस तरीके से आप ये पता लगा सकते हैं कि प्रेशर कहाँ बनना है कहाँ नहीं बनना। अब ये बात आ गई कि जब अप साइड वीक बनती है, अब हम आ रहे हैं धीरे धीरे नेगेटिव साइड भी, ठीक है। यहाँ पे स्ट्रॉन्ग थी, फिर थोड़ी कम स्ट्रॉन्ग हुई, यहाँ पे थोड़ी वीकनेस आ गई, ठीक है। अब हम थोड़े थोड़े नेगेटिव पे जा रहे हैं। अब हम बात करते हैं चौथी कैंडल पे। चौथी कैंडल पे क्या हुआ, अब आपको देख पा रहा होगा इसके नीचे भी एक विक है और ऊपर भी विक है, तो इसमें ओपन प्राइस कहाँ पे होगा? ओपन प्राइस ऑब्वियसली यहाँ से होगा, ठीक है। यहाँ से बॉडी शुरू होती है, वही आपका ओपन प्राइस होता है। ओपन प्राइस ये है, मतलब कि यहाँ से शुरुआत हुई थी सही, और ये ऊपर तक गई, नीचे भी गई थी और यहाँ पे आके क्लोजिंग हुई है। आप आराम से समझिए, दोबारा बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे शुरू हुई थी कैंडल, पहले ये नीचे गई, फिर ये ऊपर तक गई है यहाँ तक, फिर वहाँ से ऊपर टच करके नीचे आई है और यहाँ पे आके क्लोजिंग दी है, ठीक है। तो आपका क्लोजिंग ओपन प्राइस तो हुआ गाइस ये वाला, ये ओपन, ये इसका हाई पॉइंट हो गया, हाई, नीचे वाला लो पॉइंट हो गया, और क्लोजिंग कहाँ पे हुई है, यहाँ पे हुई है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। दोबारा बताता हूँ, ये है इसका ओपन प्राइस, ओपन ओ, इसका यह लो प्राइस, लो तक गया, फिर इसने हाई मारा यहाँ पे और क्लोजिंग आई है यहाँ पे, सिंपल है। तो एक तरह से इसमें बॉडी बराबर है, बॉडी बराबर है, ऊपर और नीचे विक, सेम है। अगर ये एक साइड होता, जैसे कि ये एक साइड है, तो मैं कह सकता था कि ये कमजोरी है यहाँ पे, क्योंकि विक बड़ी है, बॉडी छोटी है। पर यहाँ पे कैसा अनुमान लगाओगे भाई, यहाँ पे तो ऊपर की विक भी सेम है, नीचे विक भी सेम है और यहाँ पे तुम्हारा बॉडी भी सेम है, तो यहाँ पे आप अनुमान नहीं लगा सकते। इसको कहते हैं अनडिसाइडेबल कैंडल। पर हाँ, इसमें बॉडी थोड़ी छोटी है, तो इसमें थोड़ा सा आप जब candlestick पड़ा आप समझोगे ना, तब आप समझ में आ जाएगा। फिर आपको पता लग चुका है कि ये कैंडल अनडिसाइडेबल है, ठीक है। काफ़ी वॉलेटिलिटी थी इसके अंदर, पहले ओपन यहाँ पे हुई, फिर लो लगाया, फिर हाई लगाया, फिर यहाँ पे आके बंद हुई है, तो काफ़ी वॉलेटिलिटी थी, मतलब कि काफ़ी ऊपर नीचे गई है। अब बात करते हैं पांचवी कैंडल की। ओके, इसको कहते हैं neutral candle. Okay, neutral candle माने उदासीन, कुछ नहीं पता चल रहा इसके अंदर। ये कैंडल भी ऐसी थी, ये वाली भी, कि इसके अंदर कुछ पता नहीं लग पा रहा था। मार्केट पहले यहाँ पे ओपन हुई, यहाँ तक गई, फिर एक लो लगाया यहाँ तक का, और फिर बंद भी यहीं पे हुई है। समझ में आ गया? दोबारा बताता हूँ। मार्केट ओपन हुई यहाँ पे, ठीक है, नीचे का लो लगाया, फिर ऊपर का हाई लगाया और यहीं पर क्लोजिंग हो गई। जब कैंडल जहाँ से ओपन हुई हो वहीं पे क्लोज हुई हो, या फिर बहुत छोटा अंतर हो, ठीक है, जहाँ से ओपन हुई हो वहीं पे क्लोज हुई हो, और उसने हाई और लो भी लगाया हो, जैसे कि यहाँ पे लगाया है, ठीक है, यहाँ पे ओपन हुई, यहाँ पे इसने हाई लगाया, यहाँ पे लो लगाया और यहीं पे आके बंद हो गई, इसको कहते हैं डोजी कैंडल। और डोजी कैंडल share market में एक बड़ी ताकतवर कैंडल होती है। इसके अनुमान से आप पता लगा सकते हैं कि मार्केट में क्या होने वाला है क्या नहीं। ये बड़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल होती है। तो भाई साफ सीधी बात होती है कि मार्केट में पहले ओपन हुई, इसको जो बायर्स हैं वो ऊपर तक ले गए, पर जो सेलर्स हैं वो हावी हो गए और इसको नीचे तक ले आए, ठीक है। पर बायर्स फिर से हावी हो गए और वो यहाँ पे इसको ऊपर तक ले आए और यहाँ पे आके बंद कर दी, यहाँ पे आके बंद कर दी। इसका मतलब ये है कि बायर और सेलर में टाई हो गया, मैच, टाई मैच हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे कोई डिसाइडेबल नहीं हुआ। तो अब कैसे अनुमान लगाएं कि भाई मार्केट कहाँ जाएगी कहाँ नहीं जाएगी। इसकी कैंडल, इस मैं खाली इस कैंडल की बात कर रहा हूँ जो बड़ी स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, ये वाली डोजी कैंडल। तो फिर क्या होता है जब ये कैंडल बन जाती है ना मार्केट में, फिर जब इसका हाई या लो ब्रेक होता है, जब इसका हाई और लो ब्रेक होता है तब वहाँ पे आप एंट्री मारते हैं, तो उसको कहते हैं एंट्री लेना डोजी कैंडल की सहायता से। मैं आपको ये सब चीज़ लाइव चार्ट में बताऊंगा, पर अब मैं आपको केवल ये बता रहा हूँ कि वीकनेस और स्ट्रॉन्गनेस कहाँ पे कहाँ पे होती है। ओके, ये बता दिया मैंने, सब मैंने आपको ये बता चुका हूँ। ऐसे ही सेम यहाँ पे है, पर ये अब की बार रेड कैंडल है, मतलब कि ब्लैक, इसमें ब्लैक है, वैसे रेड कैंडल होती है। तो मैं आपको फिर समझाता हूँ। शुरुआत करते हैं लास्ट वाली से, वेरी बेरिश माने बहुत ज़्यादा नेगेटिव। अब इस वाली जो ग्रीन वाली थी, मतलब वाइट वाली, उसमें तो यहाँ से शुरुआत हुई थी, यहाँ पे ख़त्म हुई थी। पर यहाँ पे जो ओपन प्राइस होता है वो ऊपर से होता है, क्योंकि रेड कैंडल है, तो रेड कैंडल में ऊपर से शुरुआत होती है, नीचे तक बंद हुई, मतलब कि काफ़ी नेगेटिव है, ठीक है, ये कहीं भी नहीं रुकी। ओके, सेकंड सेकंड लास्ट में यहाँ से शुरू हुआ, यहाँ तक का लो मारा और यहाँ पे आगे बंद हुई है, मतलब कि थोड़ा सा यहाँ पे वीकनेस कम है, ठीक है। अब थर्ड कैंडल में क्या हुआ, थर्ड कैंडल में यहाँ से शुरू हुई, यहाँ तक का इसने लो मारा पर बंद हुई है यहाँ पे आके।
मीन्स कि यहाँ से शुरुआत हुई, मार्केट में जो सेलर्स थे वो काफ़ी इसको नीचे तक ले आए, बट जब बायर हावी हुए तो इन्होंने इसको यहाँ तक लाकर ऊपर खड़ा कर दिया। इसको हम कह सकते हैं कि बड़ी कम, बड़ी वीक कैंडल है ये नेगेटिव साइड में, ठीक है। अब ऐसे ही यहाँ पे हुआ है कि मार्केट में यहाँ से शुरुआत हुई है, यहाँ पे बंद, यहाँ पे बंद हुई है, पर इससे पहले इसने यहाँ तक का हाई मारा और यहाँ तक का लो मारा, जैसे कि सेम इसमें हुआ था। और फिर हम आ जाते हैं अपनी बीच वाली न्यूट्रल कैंडल पे, जो कि मैं आपको बता चुका हूँ। तो आई थिंक ये शेप, ये पांचों चीज़ें आपको समझ में आ चुकी होंगी। अगर नहीं समझ में आई है दोबारा देखो वीडियो, तब भी समझ में ना आए तो मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज कर दो, बड़े आराम से, मैं कोई पैसा नहीं लेने वाला इस चीज़ का, ये मैं आपके लिए free of Cost कर रहा हूँ। ओके, तो इतना आपको समझ में आ गया। अब मैं आपको लेके चलता हूँ लाइव चार्ट पे, पर वो मिलेगा आपको सेकंड पार्ट में, candlestick के सेकंड पार्ट में, तो आप वो देखना, आपको, आपके सामने लिंक आ गया होगा। Thanks for watching.